आड़लो एब्रिवन, दिस पार्थ पतेल, वेलकम डुक्यू सर मित्रो आपने आना आगर ना वीडियो ने अले पूर्ण वर्थमान कार गएक प्रेजंड पर्फेक्ट टेंस नो अभ्यास करी गया हवे आजना वीडियो मा आपने present perfect continuous tense नो अभ्यास करवाना छिए लेके 4 पूर्ण वर्त्मानकार ने शिखवाना छिए हवे मित्रो चालू पूर्ण वर्त्मानकार अने पूर्ण वर्त्मानकार आब एवा टेंसिस छे के जनी अंदर थी मोटे बागे अवार नवार मोटा बागनी परिक्षाव मा प्रश्णों पूछाता होई छे करनार के आब एटेंसिस नी अंदर गणू बदू कन्फिजन विद्यार थियोंने रहतू होई छे अने त्यनों लाब पेपर सेटर कदाट लई शके एटला माटे मोटा बागना प्रश्णों आब एटेंसिस माथे पूछाता होई छे एले आज नों विडियो ध्यान थी जोईलो आ टॉपिक ने समझीलो तो तमने एक कन्फिजन पॉइंट क्लेर थाई जचे एम तो मित्रो प्रेजन परफ्याक कंट्रीन अस्टेंस नी अंदर अलग-अलग गणा नियम हो छे पर तेमा थी मोटे बागे प्रश्णों पूछाता होता ना थी कारण के ए बदाने खबर होई छे ए बदाने आवरता होई छे इतला माटे जे कन्फिजन पॉइंट छे जे नियंदर खरेकर आपने दिविदाव भी थाए के आनियंदर पूर्ण वरत्मान कार मुखो के चालू पूर्ण वरत्मान कार मुखो एवा टौपिक माथीज प्रश्णा पूछाए छे अन्ने ए टौपिक आपने या क्लियर आची तो चालो विडियो नी शरुवात कड़िये 17 पैला मित्रो आपने प्रेजन पर्ट्फेक कंटिन्यूर स्टेंज एल्ले के चालू पूर्ण वरत्मान कार मी वाक्य रतना समझी लेए वाक्य रतना नियंदर 17 पैल आप शे मित्रो करता तेना पशी आप शे हैस बिन V5 एटले के क्लिया पदनु ing वाड़ू रूप क्लिया पदनु मुरू रूप प्लस ing तेना पची आवशे मित्रों अब्जेक्ट एटले के कर्म तेना पची फोर आत्वा सिंस अचे अने टाइम पण आपेलो हशे आर इतनी तेनी वाक्य रतना आचे मित्रों, फोर सिंस पची टाइम एक अधाज गणा वाक्यों नी अंदर ना पण होई शेके पड़ाम तु मित्रों आ तेनी वाक्य रतना छे, जे आपने पहला वीडियो मा पन समझी गया ची एटला माटे आपने आ वीडियो नियंदर वाक्य रतना ने फडिती समझवा माटे वधारे टाइम आपता ना थी तो चालो, हवे नियम नंबर एक, जे एक मेव नियम छे, जे आपने समझ वानू छे, अनि जनी अंदर थी आपने कन्फिजन दूर करवानू छे, तेने आपने समझ ये तो सवती पहला मित्रो आपने जोईए, के वाक्यानी अंदर सिंस आवेलू होए, प्लस निष्चित समय गाडो आवेलू होए, वाक्यामा सिंस होए, प्लस निष्चित समय गाडो होए, जोवा मित्रो, अई ये वाक्यानी अंदर सिंस आवेलू छे, प्लस निष्चित समय गा आवेलो हो जुए, सिंस प्लस निश्चित समय गाडो, अथवा 4 प्लस समय गाडो होए, अथवा 3G कंडिशन चे हाउ लोंग वाडू प्रश्चनार्थ वाक्या होए, तो त्या आपने चालू पूर्ण वर्त्मान काड़नों प्रयों करिये छिए, फरितिमित्रों, सिंस प्लस निश्चित समय गाडो, एज रिते 4 प्लस समय गाडो, अथवा 3G कंडिशन चे हाउ लोंग वाडू प्रश्चनार्थ वाक्या होए, तो त्या आपने चालू पूर्ण वर्त्मान काड़नों प्रयों करिये छिए, हवे आपने अम थाए कि आवडो नियम चे कंफुजन आचे मित्रो, कि जारे प्रश्चन पुछाए चे, त्यारे ए प्रश्चन नियंदर सिंस प्लस समय गाडो आपेलो हाचे, तो त्या पूर्ण वर्त्मान कार मुको के चालू पूर्ण वर्त्मान कार मुको आपने परिक्षामा रहतू होए चे, तो एटला माटे म मित्रोओ आपने आ नियमने बराबर समझी और पछिए एकजमपल नीमें धति आ नियमने क्लीयर करवानो प्रयात्न कड़िए मित्रोओ अटलू तो आपने ख़बर सेaison 2 व worry if you want the current four year seven last year में दो लॉंग वार्भ करों तो 8 वार्त्मान कड्मा अ ये के विली ते नकी थाए तो त्याना माटे मैं मित्रो या बीजो एक नियम लाखेलो छे कि जारे पन वाक्या मां क्रिया चालू होशे त्यारे आपने त्या चालू पूर्ण वर्त्मान कार मुखीशू जारे कोई पन वाक्यानी अंदर सिंस प्लस निश्यत समय गाड़ो आवेलो होई पने वाक्यानी अंदर क्रिया दर्शावाम आवेली होई कोई एक समय एक क्रिया चालू थायली अने आज सुझी चाली आविड़ायली छे ए रिते जारे त्या क्रिया चालू चे एवी वाद करों मावेली होए त्यारे आपने त्या चालो पूर्ण वर्त्मानकार मुखी शुँ अने जो मित्रो कोई एक स्थिती चालू होए एले के कडिया पूरी थाई गय लिया छे पन कोई एक स्थिती चाली आविरे लिया छे तो त्या आपने पोण वर्त्मान कार्णों प्रयोग करिये छिए फरी थी समझीलो मित्रो सिंस प्लस निश्चित समय गारो होए तो चालू पूर्ण वर्त्मान कार रथवा तो पूर्ण वर्त्मान कार बन्ने माथी कोई एक आवि शके एजरीते 4-प्लस समय गारो हुए तो पने बन्ने माथी कोई एक आवे हाउ लोंग थी प्रश्णार्थ वाक्या होए तो पने बन्ने माथी कोई एक आवी शेके परन्तु ए बन्ने माथी कर्यों एक आवशे तो एना माटे नो नियम जा नीचे छे कि जो वाक्य मां क्रिया दर्शावां मावेली होए, क्रिया चालू छे आरितनी वाद करवां मावेली होए, तो त्या आपने चालू पूर्ण वर्तमान कारनों प्रयोग करीशू। अने जो कोई स्थिती चालू होए तो त्या आपने पूर्ण वर्त्मानकार्णों प्रयोग करीशो। चालू मित्रो हवे आ नियमने आधारे आपने आटला वाक्योंने समझिये, तेनी अंदर खाली जग्याओ फिलब करिये अने समझी लेए के चालू पूर्ण वर्त्मानकार्णों प्रयोग के वी रीते थाये चे। अने के वी रीते आवालनावाल प्रश्नों पूछात आवयेचे। पाच या निचेनु वग्याचे छे एक अलग नियम छे जा आपने पचिती समझिये। तो पहलू आके जुओ, she has been reading a book since last Tuesday, तेनी गया मंगरवार्थी पुस्तक वांचती आवी रहेली छे, तो मित्रो क्रिया नी शरुवात क्या रे थाई, गया मंगरवारे, तो आपने निश्चित समय गारव आपी दी देलो छे के गया मंगरवारे तिने पुस्तक वांचवानी शरुवात करेली, ये क्रिया आज सुधी चालती आवी रहेली छे, she has been reading a book since last Tuesday, तो बुक वांचवानी जे क्रिया चालती आवी रहेली छे, एटला मांटे आपने या has been plus ing वारू रूप, एटले के चालो पूर्ण वर्तमान कार्णों प्रयोग करेलो छे, तो जुओ मित्रो ये क्रिया चालती आवी रहेली छे, एटला मांटे आपने चालो पूर्ण वर्तमान कार्णों प्रयोग करेलो छे, विजुवाक के जो, I have been teaching in the school for 5 years, तो मित्रो ये 4 प्लस समय गाड़ो आवेलो छे, 5 years, 5 वर्ष नो समय गाड़ो, क्या 5 वर्ष ए निष्टित ना थी, ये म मंगलवार कयो, तो लास्ट टूजडे, जे गयो मंगलवारा तो येनी बात करवामा आवेली छे, पने ये 5 वर्ष कया, तो आपने खबर ना थी, पने एक समय गाड़ो आपना मा आवेलो छे, तो 4 प्लस समय गाड़ो आवी गयो, हावे आईया पूर्ण वर्तमान कार, अथ छू, तो मित्रो आया क्रिया चालू, तामे जो ही शको जो के बना वमवाने क्रिया चालती आवे रहेली छे, एटला माटे आया आपने विल प्लस टीचिंग, एटले के चालू पूर्ण वर्तमान कार, प्रयोग करेलो छे, तो जूह मित्रों बंदे वाक्यणी अंदरशु चालू अतु क्डिया दर्शावामा आविले थी और या रिडिंग और या टीचिंग आ प्रकार नी क्डिया चालू अती एटला माटे आपने चालू पूर्ण वर्त्मान काणनों प्रयोक करेऊ हावे नीचे जगो त्रिजा वाक्य माँ माइ ब्रदर ब्लेंक टू सुरत सिंस 2011 मारो भाई बेहजार अग्यार्थी सुरत माँ शिप्ट थहे लो छे तो मित्रो यहाँ आवाक्य समझ वा जेऊ छे शिप्ट थहे लो छे तो शिप्ट थहावानी क्डिया सतत चालती रहे एवो बने के 2000 अग्यार्थी तेने शिप्ट थहावानू चालू कर्यू तो आजे टेबल लई गया काले पलंग लई गया काले फ्रीड लई गया ए रितन तो जो माई ब्रदर ब्लेंक टू सुरत सिंस 2011 मारो बाई बे हजार अग्यार्थी सुरत शिप्ट थहे लो छे तो थही जवानी क्डिया पूरी थही गये ली छे हवे मात्र त्या स्थिती रहे ली छे एटला माटे आपने या मुकिशू हैज शिफ्टेड पूण वर्दमान कानी अंदर मित्रो हेवेज नो उप्योग थाशे औने तेनी जोडे वी थ्री एटले के भूध क्रिदंत नो उप्योग थाए छे तो माई ब्रदर हैज शिफ्टेड टू सुरत सिंस 2011 मारो बाई बे हजार अग्यार्थी सुरत शिफ्ट थहे लो छे थहे लो तो जुवा मित ज अपने पूर वर्त मान कारणों प्रवायोग करेलो छे औने उप्पर ना बे वाक्यों निदर क्रिया चालु अती एटला माटे आपने त्य चालू पूर वर्त मान कारनो प्रवग करेलो छे चालो मित्रो हवे छतु वाक्या जुओ ? she blank ill since Monday तो जुवो मित्रो आ वाक्या नी अंदर पन since आवि गयेलू छे अनि तेना सिवाए वाक्यामा समय गाड़ो पन आवि गयेलू छे since प्लस निश्चित समय मड़ी गयेलू छे हावे कौंसमा आपने आपवामा आविलू छे क्रियापत b एटले के छे तो जुवो मित्रो, she blank ill since Monday वाक्यानों और थे ओ था छे कित्यानी सुमवार्ती बीमार छे तो मित्रो तेनी सुमवार्ती बीमार था येल छे तो बीमार होवानी एक स्थिती होई आपने शर्दी थाई या तabolic ए उन founders के सतत मने सोमवर्थी शर्दी थती आवेली छे, शर्दी थवानी क्डिया सतत चाली रहेली छे आउना होए, एक वार शर्दी थाई ये तो पछी ये शर्दी 4-5 दिवस माटे रहे आवी एक स्थिती होए, तो एज रिते यहां बीमारी आवी गएली छे, पने बीमार छे ये तेमा कोई क्डिया चाली रहेली ना थीके सतत बीमारी आवती रहेली छे, इटला माटे आपने मित्रो यहां पूर्ण वर्त्मानकार मुकवानों छे, तो शीनी साथे आपने सहायकारा क्डिया पदनो उप्योक करी शू हैज, शी हैज अने बीनू रूप थशे बिन, अमाटे आपने पूर्ण वर्त्मानकार मुकवानों प्राउग करेऊ, तो जो पहला बे वाक्यों और त्रीजा चो था, आ बे वाक्यों ने तमें कंपेर करी जो, तमने खबर पड़ी जशे के क्या रे पूर्ण वर्त्मानकार मुकवानों उप्योक करेऊ, तो मित्रो आशा करूचुके तमने अहिया क्लेर थाई रही हुआ शे हवे पाचमु वाक्य जुओ इट ब्लेंक सिन्स जए लेफ्ट फोर द स्टेशन काउसमा अपने क्रियापदा पमा आवेलू छे रेन एटले के वरसु तो मित्रो आया जुओ के जए जारे स्टेशन माटे गयो जए जारे स्टेशन माटे निकलियो त्यार्थी वर्साद वर्सी रहेलो छे सिन्स आवी गयेलू छे प्लस निष्चीज समय गाड़ो पन आवी गयेलो छे कई समय गाड़ो छे जए जारे निकलियो त्यारे अथ्वा तो एरी ते पन आपने जुई शकिये क्या या जए लेफ्ट फोर द स्टेशन एक बिजु साधा भुदकार नू वाक्य अपन चालू पूण वर्तमानकार आवी शके हवे आपनी त्या एद नियम लागू पर शे क्डिया चालू होई तो चालू पूण वर्तमानकार अने जो स्थिती चालू होई तो पूण वर्तमानकार तो या जुओ क्डिया चालू होई शके स्थिती चालू होई तो और्थ समझिय जारे जय स्टेशन माटे निक्लियो त्यार्थी वर्साद वर्सी रहेलो छे। एदो और श्यू थाव मित्रों के जारे जय स्टेशन माटे निक्लियो जारे त्यार्थी प्रस्थान करियो त्यार्थी वर्साद वर्स्वानी जे क्डिया चालू थाई त्यार सुधी चाली इत्यार सूदी चाली आवी रहेली छे तो आव अक्या वी आक्या दरर कďिया चाली छालनु जह सुद ऐक ये प्रेयो चाली आवी टिया आ갈्या अप्या है चालनु ब्लैंक हीर तो जो मित्रों में तमने कहें लू के हाउ लॉंग पची प्रश्चनार्थ वाक्य रतना होए तो त्या आपने पूर्ण वर्त्मानकार अथ्वा चालो पूर्ण वर्त्मानकार्णों प्रयोग करी शकिये छी को उसमा अपने स्लिप करीया पदापेलू छे तो जो हाउ लौंग यह क्यार थी तमें कितला समईती तमें सूता रहेला छो क्या अहिया तमें कितला समयती अहिया सूता रहेला छो तो मित्रों सूता रहेला नी ये क्रिया होए समझी लो के ते मानसुई ग्यो तो ते क्या सुधी सूतो रहेलो छे एक क्रिया छे उंगवानी ये क्रिया चाली रहेलिया छे इटला माटे आईया आपने मुकिशू How long you छे तो तेनी साथे आपने मुकिशू How long have you been sleeping here तो मित्रों ये क्रिया चालू हती इटला माटे आपने ये मुकिशू चालू पूर्ण वर्तमान कार तो मित्रों मगज माँ बेज वाद फिट करवानी छे कि जारे पन वाक्या नी अंदर सिंस प्लस निश्री समय कारो अथ्वा तो 4 प्लस समय कारो अथ्वा तो how long वारी प्रश्णार्थ वाक्यरतना होए और त्यानी अंदर जो क्रिया दर्शा वामा आवेली होए तो त्या आपने चालू पूर्ण वर्तमान कारनों प्रयोग करीशू अने जो ए वाक्या मा स्थिती दर्शा वामा आवेली होए तो त्या आपने पूर्ण वर्तमान कारनों प्रयोग करीशू हावे मित्रो हूँ आशा करूछू के तमने आ नियम स्पष्ट थाई गयो हशे तमारे मात्रश्टू जो आनूछे वाक्या मा स्थिती चालूचे के कडिया चालूचे अपने आपो आप जवाब मढ़ी जाशे हावे मित्रो तेना सिवाईनों एक नियम आई आछे जो में एक वाक्या लखेलू छे वाई आर यॉर क्लोथ्स सोवेट आई हाव बिन वाटरिंग द गार्डन आर इतनो कोई प्रश्ण तमने पूछे वाई आर यॉर क्लोथ्स सोवेट तमारा कपड़ा केम भीना चे तो आपने तेने केता होई ये चे क्यों पाणी छाटी रहेलो हतो एटला माटे मारा कपड़ा भीना चे तो जुओ मित्रो नजिकना भुद्कार मा हम्राज पूरी थायली कोई क्रिया आपने जरे रिपीट करता होई ये जरे आपने तेने याद करीने कोई सामेवाड़ा व्यक्तिने कहता होई ये चे त्यारे पन आपने चालू पूण वर्तमान कारणों प्रयोग करता होई ये चे जुओ वाय आर्ग योर क्लोच सो वेडत अमारा कपड़ा क्यम बीना चे तो आपने तेने जवब आपेलो चे चालू पूण वर्तमान कार्मा I have been watering the garden हूँ गार्डन माँ पाणी पाई रहो अतो हूँ गार्डनने पाणी एले के बगीचा माँ पाणी चाटी रहो अतो तो मित्रो पाणी पावानी क्रिया पूरी थाई गये ली छे पर नजिक माजे क्रिया पूरी थाई ली छे अनि असर आपना उपर देखाई रहे ली छे के आपना कब्रा बीनात लैं गया छे तो एवा समय आपने चालो पूर्ण वर्तमान कार्णों प्रयोग करी शग्ये छे तो एतला महाँड़े आपने यह चालो पूर्त्मान का सिकर दरे लो छे दोई रहे वतो एवन अथी मित्रो गाड़ी दोएली छे तो यह गाड़ी दोएला होवान एक स्थिती छे तो त्या आपने पूर्ण वर्त्मान कारनों प्रयोग करीशू पन समझीलो के तमने कोई एम पूछे छे एके तमारा कपड़ा क्यम भीना छे अने आपने एम कहिशू के हूँ गाड़ी दोई रहे वतो तो यह वकते चालू पूर्ण वर्त्मान कारनों प्रयोग करीशू मित्रो एक दम मायनोर फरक्षे स्थिती अने क्रिया नो फरक्षे याद राकिलो समझीलो के तमने कोई एम पूछे चे के तमने आटलों बदों पर्से हो क्याम थायो छे तो आपने एवकते कहिशू के हूँ दोड़ी रहे लो हतो तो दोड़ी रहे लो हतो अईया क्रिया दर्शावाम आवेली छे एटला माटे आपने त्या चालू पूर्ण वर्त्मान कारनों प्रयोग करीशू तो मित्रो आखा चालू पूर्ण वर्त्मान कार माँ जो कोई शिखवा जो नियम होय तो तो ते आज छे के स्थिती चालू होय तो पूर्ण वर्त्मान कारनों प्रयोग करवानों औने क्रिया चालू होय तो चालू पूर्ण वर्त्मान कारनों प्रयोग करवानों तो मित्रों आशा करूछू के तमने चालो पूर्ण वर्त्मानकार क्लियर थाई गए वाशे। आज रितें इंग्लीश ग्रामर ना अलग अलग टॉपिक्स ने शिक्वा आमाटें अमारी चैनल ने सब्सक्राइब करो और जो वीडियो सारो लागे हो है तो वीडियो ने लाइक करो। ठैंक यू, have a nice day.